किसानों के हक की बात करने वाले कॉंग्रेस के राज जित 36 गड़ में किसान पिछले 30 दिनों से धरने पर बैठे हैं वाग्या 36 गड़ के नवा रायपुर का है यहां अंदोलन रद किसानों का कहना है कि ना तो इन्हें जमीन का चार गुना मुआफसा दिया गया और ना ही पुनरवास करवाया गया इसी को लेकर आंदोलन कर रहे किसान तीन फरवरी को कॉंग्रेस के पूर्व राष्ट्री अध्याक्ष और सांसद राहुल गांधी से मिलना चाहते हैं और उन्हें अपनी व्यथा बताना चाहते हैं लहाजा इसके लिए किसान संग ने सरकार के मंत्रियों और वरिष्ट अफसरों को पत्र लिख कर मुलाखात करवाने का अग्रह भी किया है और साथ ही कहा कि अगर मुलाखात नहीं करवाई गई तो नवा रायपुर शेत्र के ग्रामीर सलक पर बैठ जाएंगी द्रसल राहुल गांदी से मिलकर किसान अपने साथ हो रहे अन्याई के बारे में बताना चाहते हैं राहुल के साथ वारता कर रहे किसानों का कहना है कि हमारा दस तदस्सी अप्रतिनिधी मंडल तीन फरवरी को राहुल गांदी से चर्चा करना चाहता है राहुल की अग्वाई में बने भू अर्जन पर पुनर्वास खानून के बावजूद जमीन का चार गोना मुआवजा नहीं दिया गया और बिना पुनर्वास उनकी 20,000 एकल जमीन चीन ली गई हमसे 11-12 रुपए प्रती वर्गफिट की तर से जमीन हरीद कर नर्डिये 1700 रुपए प्रती वर्गफिट की तर पर बेच कर खारोबार कर रहा है इसके अलावा किसान नेताओं का कहना है कि वो सरकार के जवाब के इंतजार में है अगर सरकार जवाब नहीं देती है और उनकी मुलाखात राहुल गांधी से नहीं करवाई जाती है तो वो लोग अपने घरों से निकल कर सड़कों पर बैठ जाएंगी इसके बाद कि इस्थिती के लिए पुशासन वा सरकार की जिम्मेदारी होगी दरसल किसान कई सालों से लंबेत अपनी नौ मांगो को लेकर लगातार आंदोलन में जुटे हैं किसान एनार डिये भवन के सामने पिछले 30 दिनों से धरने पर बैठे हैं 26 जनवरी को इन्होंने ट्रेक्टर रैली निकाल कर विरोध जटाया था और तीन दिन पहले ही किसान नेताओं ने सरकार के मंत्रियों से बाद चीद भी की थी लेकिन वो बानतीजा निकली जिसके बाद किसानों ने सरकार और प्रिशासन के सामने ये मांग रखी है झाल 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